ब्रेड एक ऐसी चीज़ है जो हमारे घरों में हर दिन यूज़ होती है, सुबह ब्रेकफास्ट में, इवनिंग में, स्नैक्स में, डिफरेंट डिफरेंट रेसिपीज़ में। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी नहीं, आप खुद अपने आप जज करिए कि इतनी soft, perfect shape, perfect colour की ब्रेड घर में बनाना इतना आसान काम है। ये इसकी जालियाँ देखिए आप, आप देखिए मैंने ये जो Bread Loaf बनाया है कितनी आसानी से काटा मैंने और कितनी सॉफ्ट, एकदम एकदम बाज़ार की तरह ब्रेड बनी है। आप एक बार घर में बनाएंगे ना तो बाहर से ब्रेड लाना बंद कर देंगे, क्योंकि ये इतनी इजी है बनाना। अगर आपने मेरी recipe को परफेक्ट फॉलो किया तो आपकी ब्रेड भी ऐसे ही बनेगी। ये इतनी, जैसे बाज़ार की ब्रेड आप लाते हैं तो वो बहुत हल्की होती है खाने में भी और पकड़ने में भी, और उसमें इतनी सारी जालियाँ होती हैं। देख रहे हैं आप कितनी, मतलब हर एंगल से ये ब्रेड आपको मार्केट की ब्रेड से ही कंपेयर कर लीजिए आपकी मार्केट की ब्रेड भी इतनी अच्छी नहीं होगी जितनी आपने घर में बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी recipe को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की recipe कैसे बनाते हैं।
तो सबसे पहले आपको लेना है एक बाउल में ल्यूक वार्म मिल्क, हल्का गुनगुना, और इसकी क्वांटिटी होनी चाहिए 240 एम एल या 1 कप। आप जिस भी कप से मेज़रमेंट ले रहे हैं मैदा का, उसी कप से आप 1 कप, अ, मिल्क ले सकते हैं। और इसमें मैंने डाली है 3 स्पून करीब चीनी। तो चीनी जो है आप नॉर्मल पिसी हुई चीनी भी ले सकते हैं और नॉर्मल घर की चीनी भी ले सकते हैं। मैंने नॉर्मल चीनी डाली है। और इसमें हमने डाला है 1.5 स्पून के करीब एक्टिव ड्राई ईस्ट। तो एक्टिव ड्राई ईस्ट लें या इंस्टेंट ईस्ट लें, कोई भी ईस्ट लें, पहले उसको इस तरीके से आप एक्टिवेट ज़रूर करिए। इससे क्या होगा, आपको ये पता चल जाएगा कि आपकी ईस्ट जो है वर्किंग कंडीशन में है या नहीं। अगर मान लीजिए ईस्ट में थोड़ी भी ख़राबी होगी तो आपको टाइम पे ही पता चल जाएगा और आपके आगे की recipe जो है ख़राब नहीं होगी। तो देखिए मेरी ईस्ट कितनी बढ़िया है, इतने अच्छे बबल्स आ गए हैं। 10 मिनट मैंने रेस्ट करने रख दिया था इसे। और अब इसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे 250 से 300 ग्राम मैदा। तो इतना मैदा आप ले सकते हैं, आप चाहें तो आधा मैदा और आधा गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। बट recipe में अभी आगे मैं आपको और भी बताऊंगी, चैनल में बहुत सारी रेसिपीज़ अपलोड करना बाकी है, तो चैनल पर बने रहिए। आपको होल व्हीट ब्रेड भी मैं बताऊंगी बनाना। तो देखिए मैंने ये जो ईस्ट का मिक्सचर है मैंने इसमें मैदा में मिक्स कर लिया है और साथ में मैदा में मैंने डाला है नमक। तो 1 स्पून के करीब आपको इसमें नमक भी ऐड करना है। और फिर आपको इसे अच्छे से मिक्स करते हुए सॉफ्ट हाथों से, आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, हल्का हाथों से आपको इसे अच्छे से नीड करना है और देखिए फिर मैंने पानी थोड़ा थोड़ा डालती जाऊँगी और एक बहुत अच्छा सा डो हमें तैयार करना है। जब जब भी आप ईस्ट डालते हैं किसी भी आटे में तो वो जो है हाथों में स्टिक बहुत होता है और गीला भी बहुत होता है। बट इसकी एक खासियत है, आप इसे जितना ज़्यादा नीड करते जाएँगे वो उतना ही स्मूथ होता जाएगा। देखिए मैंने एक नॉर्मल डो तैयार कर लिया है। डो आपका टाइट नहीं होना चाहिए। ये एक अच्छी ब्रेड बनाना चाहते हैं तो कुछ टिप्स आप ध्यान में रखिएगा। डो आपका गीला होगा तो आप उसमें सूखा आटा मिलाते हुए थोड़ा सा कंसिस्टेंसी को सेट कर सकते हैं, बट आपका डो टाइट नहीं होना चाहिए। फिर मैंने ये फ्लैट सरफेस पे देखिए इस आटे को निकाल लिया है और अब हमें इसको अच्छे से नीड करना है और कम से कम 10 से 15 मिनट हम इसे नीड करेंगे। और मैं बीच-बीच में इसमें एक एक स्पून ऑयल डालती जा रही हूँ। आप चाहें तो मेल्टेड बटर यूज़ कर सकते हैं या घर का घी भी यूज़ कर सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है ये। मैं फ़िलहाल तेल डाल रही हूँ। तो देखिए एक एक स्पून मैं तेल डालूँगी और इसे इस तरीके से हाथों से प्रेस करते हुए स्ट्रेच एंड फोल्ड मेथड से हम इसे नीड करेंगे। ये शुरू में तो बहुत स्टिक होगा, हाथों में चिपकेगा भी और नीड करने में आपको थोड़ा सा मैशी वर्क लगेगा, बट जब आप इसे नीड करते जाएंगे तो ये बहुत अच्छे से स्मूथ हो जाएगा। तो देखिए मैंने इसे रोलिंग बोर्ड पे निकाल लिया है ताकि मैं कंफर्टेबली इसको नीड कर सकूं। तो ये देखिए, और मुझे इसे नीड करने में अप्रॉक्स 12 से 15 मिनट तो लग गए थे। तो इतना तो आपको भी टाइम लग ही जाएगा, क्योंकि जितना अच्छे से आप आटे को नीड करेंगे ना, ब्रेड उतनी ही अच्छी बनती है। तो आपको ये नीडिंग की प्रोसेस को बहुत आराम से करना है और धीरे धीरे देखिए ये आटा मेरे हाथों में चिपकना भी बंद हो गया है और देखिए ये सरफेस में भी चिपकना बंद हो गया है। और एक टाइम के बाद ये अपने आप सेट हो जाता है आटा। तो बढ़िया तरीके से ये सेट हो गया है और नीडिंग भी हमारी बहुत अच्छे से हो गई है। और चलिए अब हम चलते हैं, इसे रेस्ट करने रखेंगे हम। तो जब भी आप इसे रेस्ट करने रखेंगे तो ये याद रखिए विंटर्स में आपको इसे 45 मिनट्स तो लग जाएंगे, आपको इसे प्रूफिंग के लिए रखना होगा। और अगर समर का टाइम है तो ये 20 से 25 मिनट में बहुत अच्छे से प्रूफ हो जाता है। तो अभी विंटर्स का टाइम चल रहा है तो मुझे थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। ये देखिए आटा कितना बढ़िया सेट हो गया है। इसी बाउल में मैं डालूँगी थोड़ा सा ऑयल और ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। और मैं आपको बता दूं कि इस पूरे आटे को नीड करते टाइम मैंने तीन स्पून करीब ऑयल यूज़ किया है। तो इस तरीके से मैं इसे ढाँक कर प्रूफिंग के लिए रख दूँगी। तो मैं आपको एक बार मेज़रमेंट बता देती हूँ। ढाई सौ से तीन सौ ग्राम मैदा है, डेढ़ स्पून हमारी ईस्ट है, तीन स्पून चीनी है और एक स्पून नमक है और प्रूफिंग के लिए रखना है हमें और इसमें हमने तीन स्पून ऑयल ऐड किया है। तो देखा आपने, ब्रेड बनाने के लिए हमें बहुत कोई स्पेशल सामान की ज़रूरत नहीं होती है, घर की सामान से बहुत अच्छी ब्रेड बन जाती है। तो 20 मिनट बाद देखिए आटा हमारा कितने अच्छे से प्रूफ हो गया था और मैंने इसे पंच करते हुए सारी हवा बाहर निकाल दी है और रोलिंग बोर्ड पे अगेन मैंने इसे निकाल लिया है। और अब हम इसे फिर से तीन से चार मिनट, पाँच मिनट तक हम इस तरीके से इसे हाथों से मसल लेंगे ताकि ये अच्छे से स्मूथ हो जाए। और देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए मैं इसे चिकना कर लूँगी। तो इस समय आपको आटे से प्ले करने में ना बड़ा मज़ा आता है। तो जब भी मैं ब्रेड बनाती हूँ तो ज़्यादा टाइम तो मैं इसको के साथ खेलने में ही स्पेंड कर देती हूँ। <laughs> तो आप भी एक बार बनाइए, आपको भी मज़ा आएगा। तो इस तरीके से रोलिंग ब्रेड रोलिंग बोर्ड में मैं आटे को फैला लूँगी। इस तरीके से आप बेलन से बेल लीजिए और इसे अच्छा बड़ा शेप में आप फैला लीजिए। जितना भी आपका टिन का साइज़ है उस टिन के साइज़ के अकॉर्डिंग मैं इसे बड़ा बेल रही हूँ। तो देखिए मैंने रोलिंग बोर्ड में इसको निकाल लिया है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है, ये बहुत आसानी से हो जाता है। कोई बहुत बड़ा काम नहीं है ब्रेड बनाना, बस थोड़ा सा टाइम लगता है ब्रेड बनाने में, बट बनती बहुत अच्छी है, बिलीव मी। तो देखिए हाथों से दबाते हुए मैंने इसे बड़ा कर लिया है और बेलन हाथों से जैसे भी आप कंफर्टेबल हों आप इसे इस तरीके से फैला फैला कर दबा दबा कर बड़ा कर लीजिए। और फिर मैं इसे ब्रेड की टिन जो है मेरी, मैं इसे एक बार चेक कर लूँगी कि साइज़ परफेक्ट है। तो जी हाँ, बिल्कुल परफेक्ट साइज़ में ये है, इतनी ही लंबाई मुझे चाहिए है आटे में। तो अब मैं इसे इस तरीके से और थोड़ा सा बड़ा करके और मैं आपको बताती हूँ, आपको एक कॉर्नर लेना है और इस तरीके से करना है। तो रुकिए मैं आपको दूसरी तरफ से बताती हूँ तो आपको, ताकि आपको देखने में इजी हो। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा फोल्ड किया और फिर इसे पंच, आपको पिंच करते हुए बहुत अच्छे से टक करना है। याद रखिए यही एक टाइम है जब आप अच्छे से अगर इसे दबाते हुए प्रेस करते हुए पैक करेंगे तो आपके जो ब्रेड में जालियां हैं वो परफेक्ट आएंगी। तो ये जो है ना, ये मेथड आपकी ब्रेड में एक गोल गोल जालियां जो आती हैं ना, जैसे मार्केट की ब्रेड में होती हैं, इसी से होती हैं। इसके बीच में अगर गैप रह गया ना तो आपकी ब्रेड में होल आ जाएगा, या बड़े-बड़े से होल आप देखते हैं कई बार ब्रेड में वो आ जाते हैं। तो आपको एकदम टाइट प्रेस करते हुए रोल करना है और इसे अच्छे से टक भी करना है। तो इस तरीके से आप, मैंने देखिए पूरा रोल कर लिया है और मैंने इसको भी बहुत अच्छे से पंच कर लिया है एकदम। ये देखिए मैंने बहुत अच्छे से पैक कर लिया है और इस तरीके से मैं इसे पिंच करते हुए पूरा पैक कर लूँगी। तो ये मेरा बहुत अच्छे से एक रोल बनके तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है, दोनों तरफ के जो हैं, दोनों तरफ से इसे शेप देने के लिए हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे, इस तरीके से, और इसे भी इस तरीके से पिंच करके टक कर लेंगे एकदम टाइट। इधर से भी ये खुलना नहीं चाहिए और दूसरी तरफ से भी हम सेम प्रोसेस करेंगे। तो ये देखिए मैंने दूसरी तरफ से भी इसे फोल्ड किया और इसे बहुत अच्छे से पिंच कर लिया है, है ना। तो ये हो गया है हमारा ब्रेड का लोफ तैयार। और अब हम इसे फिर से ब्रेड टिन में सेट करेंगे। तो मैं इसे पहले अच्छे से तैयार कर लेती हूँ और देखिए कितना स्मूथ है। आप चाहें तो इसे हाथों से और स्मूथ कर सकते हैं ऐसे कर कर के। अगर इसमें थोड़ी सी भी आपको लगती है कि कहीं से गैप है, एयर है, तो आप इसे फिर से मसल के अच्छे से करके और फिर से सेट कर लीजिए। और ये मेरे टिन को मैं पहले ग्रीस कर लूँगी। तो आप बटर से, घी से, ऑयल से, किसी भी चीज़ से आप ग्रीस कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं यहाँ फ़िलहाल ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ। और फिर मैंने ये हमारे आटे को उठाया और इसे इस तरीके से टिन के अंदर सेट कर लिया। तो ये देखिए मैंने आपको क्या करना है, हाथों से दबाते हुए इसे टिन का साइज़ देना है, टिन का पूरा शेप देना है आपको। इसे वैसे तो आटा अपने आप सेट होके टिन का शेप ले भी लेता है, बट हमें क्या चाहिए कि लोफ का जो आपने मेरी लोफ का शेप देखा है कितना परफेक्ट शेप इसीलिए आया था, कहीं से भी वो ऊपर नीचे आड़ा तिरछा नहीं था, ये इसी कारण से है। तो हर एक स्टेप ना बहुत कुछ अपने आप में मायने रखता है, रोल करना, सेट करना, नीट करना। तो ब्रेड बनाने के लिए छोटे-छोटे टिप्स ना बहुत काम के होते हैं, तो आप इन्हें परफेक्टली फॉलो करिएगा। आपकी ब्रेड भी इतनी ही अच्छी बनेगी, शेप में, टेक्सचर में, साइज़ में एंड सॉफ्टनेस तो गजब की होगी। तो देखिए मैंने कितने अच्छे से इसे इस तरीके से कर लिया और मैंने इसे थोड़ा सा ऊपर से ऑयल से ग्रीस इसलिए किया है बहुत हल्का सा, क्योंकि अब हम इसे दोबारा प्रूफिंग के लिए रखेंगे 20 मिनट से 20 से 25 मिनट के लिए। अगर विंटर्स हैं तो आप आधे घंटे के से चालीस मिनट तक के लिए रख सकते हैं, बट गर्मी में आप 20 से 25 मिनट। तो ये देखिए ऑलमोस्ट 35 मिनट्स के बाद मेरी ब्रेड में देखिए कितनी अच्छी से प्रूफिंग हो गई है और ये लिड जो है ऊपर से थोड़ा सा इस लोफ से टकरा रही है, तो इसके कारण ब्रेड में जो है वो स्क्रैच आ रहा है। तो मैं इसको अच्छे से ग्रीस करूँगी ताकि जब हम इसे बेकिंग के लिए डालें तो ब्रेड का जो आटा है वो इसमें चिपके ना और हमें निकालने में आसानी हो। और मैंने लिया है यहाँ पे मिल्क, और आपको ब्रेड को बहुत अच्छे से मिल्क से वॉश करना है, इसे मिल्क वॉश कहते हैं इसको। तो आपको इस तरीके से मिल्क को ऊपर से स्प्रेड करना है और इससे क्या होता है ब्रेड में बहुत अच्छा कलर आता है। जो आप ब्राउननेस ऊपर देखते हैं, ऊपर का क्रस्ट जो होता है कलर में, तो उसके लिए हम इसे मिल्क वॉश करते हैं। अगर आप एग खाते हैं तो आप एग वाइट से भी इसे इस तरीके से स्प्रेड कर सकते हैं ना। तो मैंने ब्रश की हेल्प से देखिए बहुत अच्छे से मिल्क को सब तरीके से स्प्रेड कर लिया है। और अब हम इसे टिन को बंद करेंगे और इसे बेकिंग करने के लिए डालेंगे। तो आपको बेकिंग के लिए प्री हीट करके रखना है। आप चाहें कढ़ाई में कर रहे हैं तो कढ़ाई को भी प्री हीट करके रखिए। तो यहाँ पे मैंने अपने कन्वेक्शन मोड में माइक्रोवेव को प्री हीट करके रखा था। अब हम 200 डिग्री सेल्सियस में कन्वेक्शन मोड में 200 डिग्री सेल्सियस पर मैं अपनी ब्रेड टिन को डाल रही हूँ अंदर। और मैं बहुत आपको इसीलिए दिखा रही हूँ ताकि ये वीडियो आपके पास हमेशा रहेगा और हमेशा आप इसको देखकर बना सकते हैं। मैंने टाइम सेट किया है ट्वेंटी मिनट्स, तो अभी ट्वेंटी मिनट्स के बाद मैं और भी टाइम सेट करूँगी। अब आप सोच रहे होंगे मैंने लिड क्यों हटा दिया ढक्कन ऊपर का, तो वो मैंने इसलिए हटा दिया कि मेरी ब्रेड जो है ना, मुझे लगा कि अभी ये टिन में ऑलरेडी ऊपर तक आ चुकी है और जब ये बेक होगी तो और ऊपर आएगी तो वो बहुत अच्छे से अपना शेप नहीं ले पाएगी, इसलिए मैंने तुरंत ही उसकी लिड को हटा दिया था। बट अगर आपका ब्रेड का लोफ उतना प्रूफ नहीं हुआ तो आप टिन का लीड लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने 20 मिनट बाद इसको माइक्रोवेव को कन्वेक्शन मोड में ए वन एटी डिग्री सेल्सियस पर सेट किया और अगेन 20 मिनट के लिए इसे बेक किया। तो हमें टोटल 40 मिनट्स बेक करना है। पहले 200 डिग्री सेल्सियस पर 20 मिनट के लिए, फिर टेम्परेचर को कम कर देंगे हम 180 डिग्री सेल्सियस पर 20 मिनट के लिए। तो ये भी टिप है बेक करने का, है ना। तो देखिए फिर 20 मिनट बाद ऑलमोस्ट 40 मिनट्स हो गए और ये देखिए मेरी ब्रेड बनके बाहर आ गई है और इसको मैं चेक कर रही हूँ। चेक करने का तरीका आप इस तरीके से इसको जब टच करेंगे तो आपको अंदर से एक हॉलो साउंड हॉलो साउंड सुनाई देगा। इसका मतलब है ब्रेड आपकी अंदर तक बहुत अच्छे से पक चुकी है।
तो अब आपको क्या करना है, अब आपको इसे बटर से या घी से इस तरीके से ग्रीस करना है तुरंत ही। जब भी आप निकालेंगे माइक्रोवेव से तुरंत ही इसे ग्रीस करना है ताकि ऊपर का सरफेस जो है वो बहुत अच्छा शाइनी भी हो जाएगा और कलर में तो शाइनी हो जाएगा, साथ में ऊपर का जो आपका क्रस्ट है वो भी सॉफ्ट हो जाएगा। और इस तरीके से हल्के से वेट टॉवल से आपको इसे ढक कर रख देना है 10 से 15 मिनट के लिए।
10 मिनट बाद देखिए हमने इसे डीमोल्ड करेंगे। तो इसके लिए आपको पहले साइड से चाकू से इस तरीके से सारी साइड्स निकाल लेनी है ताकि हमारी ब्रेड जो है कहीं से चिपकी हो तो वो इस टिन को छोड़ दे। तो देखिए मैं चाकू की हेल्प से धीरे-धीरे चारों ओर से इस तरीके से निकाल लूँगी और आप देख सकते हो ब्रेड जो है ऊपर से कितनी शाइनी दिख रही है और कितनी मज़ेदार दिख रही है और बहुत अच्छी खुशबू पूरे घर में फैल चुकी है और ब्रेड का टेक्सचर जो है ना बहुत बढ़िया। ये देखो आप, ये देखिए हमारी ब्रेड जो है, वाह,
तो सबसे अच्छा मोमेंट होता है ब्रेड को डीमोल्ड करके जब आप इस तरीके से निकालते हैं ना और उसका टेक्सचर देख के ना दिल खुश हो जाता है। तो बिलीव मी, आप भी ऐसी ब्रेड ना घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं अगर आप पूरी recipe को सही से फॉलो करेंगे। तो हमारा ब्रेड निकल के आ गया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसे इस तरीके से जाली के ऊपर इसे रखना है और गीले टॉवल से ढक कर दो घंटे के लिए इसे छोड़ देना है। और याद रखिए, आपका टॉवल जो है बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, हल्का सा, बहुत हल्का सा पानी से आपको इसे गीला करना है। दो घंटे बाद आप इसको स्लाइस करके रेडी टू यूज़ है, आप इसे खा सकते हो। देखिए दो घंटे हो गए हैं और हमारा ऊपर का जो क्रस्ट है वो भी कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। ये देखो मैं इसे टच कर सकती हूँ और चारों ओर से ब्रेड जो है हमारी एकदम अच्छे से ठंडी हो गई है और जैसे ठंडी होती है ये उतनी ही ज़्यादा सॉफ्ट होती जाती है। देखो आप, मैं इसे हाथों से प्रेस कर रही हूँ और कितने अच्छे से ये प्रेस हो रही है, कितनी स्पॉन्जी ब्रेड बनकर आई है, कितनी सॉफ्ट है। ये बिलीव में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, आप आँखों से देख सकते हो। बिल्कुल मार्केट की ब्रेड से ज़्यादा अच्छी ब्रेड हमारी घर में बनी है। आप चारों ओर से इसका टेक्सचर देखो, कलर देखो, मैं कितना प्रेशर लगा के भी इसे प्रेस कर रही हूँ तो भी ये कहीं से टूट नहीं रही है। तो अब आप इसे श्रेडेड नाइफ से इस तरीके से इक्वल साइज़ में, शेप में आप इसे कट कर लीजिए। और मैंने देखो आपने कितने आराम से एक स्लाइस काट ली है, ये दूसरा भी काट रही हूँ मैं। और बहुत प्यारी लग रही है ये, सॉफ्ट भी उतनी ही है। कलर देखो आप ब्रेड का कितना वाइट कलर है, मतलब कोई नहीं कहेगा कि ये ब्रेड आपने घर में बनाई है। तो देख सकते हो, अगर आपको ऊपर से काटने में दिक्कत होती है तो आप इसे इस तरीके से टर्न करके साइड से भी कट कर सकते हैं। ये देखिए आप, एक एक ब्रेड की स्लाइस जो है कितनी सॉफ्ट है। और ये जो है ना ब्रेड बिल्कुल मार्केट की ब्रेड की तरह इसमें जालियाँ बनकर आई हैं। आप देख सकते हो कितनी वाइट है इसका, मैं कितना इसे हाथों से फोल्ड कर रही हूँ, कितना दबा रही हूँ, ये टूट नहीं रही है एकदम, मतलब रबर की तरह ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट मुलायम फोल्ड हो रही है। और सबसे अच्छी बात ये है कि इस ब्रेड का जो टेक्सचर है वो बाज़ार की तरह ब्रेड के टेक्सचर से है। देख देख सकते हो आप कितनी वाइट जालीदार ब्रेड है ये। तो एक बार आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपकी ब्रेड कैसी बनी और आपको ये ब्रेड कैसी लगी। इस ब्रेड में जालियाँ देखिए आप, बाज़ार की ब्रेड में भी जैसी जालियाँ होती हैं। तो आप इसे आराम से क्लिंग रैप से रैप करके दो से तीन दिन तक आप इसे रख सकते हैं, या फिर आप इसे किसी भी पॉली बैग में बैग में फ़ोल्ड करके भी आप इसे रख सकते हो। आप इसे रूम टेम्परेचर पर रख सकते हो, तीन से चार दिन तक ये आराम से चल जाती है, बिना प्रिजर्वेटिव की, बिना केमिकल की ये ब्रेड हमने घर में बनाई है। और ये इसकी एक एक स्लाइस उतनी ही हल्की है और उतनी ही लाइट खाने में भी हल्की है और पकड़ने में भी, जितना हम बाज़ार की ब्रेड को फोल्ड करते हैं, हाथ में लेते हैं, वो कितनी सॉफ्ट होती है। तो देखो मैं इसे आपको दो ब्रेड चाय के साथ में सर्व कर रही हूँ। ये देखिए आप इसका टेक्सचर देख सकते हो आप। मैंने दो बटर ब्रेड सर्व किए चाय के साथ, तो मेरी तो शाम की चाय रेडी है बट और मेरी फ्रेश ब्रेड भी रेडी है। तो कमेंट करके बताइए कि अब आपको नेक्स्ट recipe कौन सी देखनी है। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। बाय।